नमस्ते दोस्तों, क्या आपने कभी किसी नाराज ग्राहक का सामना किया है? अब ग्राहक का मतलब है, हो सकता है ये आपके कंपनी के अंदर का व्यक्ति हो या फिर आपका कोई क्लाइंट या फिर बाहर का व्यक्ति। तो क्या करते हैं आप जब कोई आपके साथ बड़ी नाराजगी से बात करे, बहुत गुस्से में हो? आज मैं आपको इसी सवाल का जवाब देने के लिए उपस्थित हुआ हूँ। तो सबसे पहले तो हम ये मानकर चलें कि ऐसी परिस्थितियाँ कई बार आएँगी, खासतौर पे तब जब आप किसी कंपनी में कार्यरत हैं या फिर आप अपना खुद का कोई व्यवसाय या बिजनेस करते हैं। तो क्या करें ऐसे वक्त? बहुत ही नाजुक घड़ी होती है। तो एक फॉर्मूला मैं आपको देने जा रहा हूँ जिसको हम कहते हैं फोर ए फॉर्मूला। अब ये फोर ए फॉर्मूला क्या है? बड़ी आसान सी तरकीब है और आसानी से आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो फोर ए का मतलब है acknowledge, apologise, assure and act. तो चलिए मैं आपको इसका मतलब समझा दूँ। एक्नॉलेज का मतलब है स्वीकार करना। मान लीजिए जब कोई आपके साथ गुस्से से बात करता है या करती है तो वो इसीलिए क्योंकि परिस्थिति विपरीत है, कुछ गलत हुआ है। तो ये स्वीकार करना कि हाँ कुछ गलत हुआ है जिसकी वजह से सामने वाला ग्राहक हमसे खफा है, ये बहुत जरूरी है। जब हम ये मानने से भी इनकार करते हैं कि कुछ गलती हुई है, हो सकता है गलती आपने ना की हो, लेकिन इससे इनकार करना कि गलती हुई है, इसकी वजह से सामने वाला जो है और ज्यादा गुस्से में आ सकता है। तो बहुत जरूरी है कि हम ये मान लें कि हाँ कुछ गलती जरूर हुई है। इसे कहते हैं स्वीकार करना, जिसका मतलब है एक्नॉलेज करना। अब एक बार जब आपने ये स्वीकार कर लिया कि कुछ गलत हुआ है, तो दूसरा जो हमारा कदम है वो और ज्यादा जरूरी है, जिसे कहते हैं अपोलोजाइज। अपोलोजाइज का सीधा-सीधा मतलब है माफी मांग लेना। अब हम माफी कब मांगे? सबसे पहली बात तो तब जब हमने कोई गलती की हो। तो जब हम गलती करें और माफी मांग लें तो उसमें कोई भी शर्मनाक बात नहीं है कि हाँ भाई हमसे गलती हुई और हमें माफ कर दीजिए। लेकिन कई बार आपको तब भी माफी मांगनी पड़ती है जब आपने कोई गलती न की हो। इसका मतलब है परिस्थिति की मांग है कि आप गलती मांग लें। ये कब करते हैं हम? मान लीजिए आपका कोई दोस्त है जो कुछ दिनों से काम पर नहीं आ पाया। तीन चार दिनों के बाद आपने उससे मुलाकात की और आपने देखा कि वो काफी नाराज है, तो आपने उसको हंसाने की कोशिश की, आपने उसको एक चुटकुला सुना दिया, तब भी वो नहीं हंसा। तो बाद में आपको पता चला कि आपका जो दोस्त है उसके परिवार में किसी का निधन हुआ है, किसी का देहांत हुआ है। तो आप तुरंत उससे कहते हैं माफ करना दोस्त, मैं तो तुम्हें सिर्फ हंसाने की कोशिश कर रहा था, मुझे नहीं पता था कि आपके परिवार में ऐसी घटना हुई है, I am really sorry.
अब आपने जो माफ़ी मांगी तो क्या इसका मतलब यह है कि उसके परिवार में किसी की भी जो मृत्यु हुई है, उसकी वजह आप हैं? कतई नहीं। लेकिन फिर भी आपने माफ़ी मांगी क्योंकि उस वक्त परिस्थिति की मांग थी कि आप माफ़ी मांग लें। तो कभी कभी हम माफ़ी इसलिए मांगते हैं क्योंकि हमने गलती की है और कभी कभी माफ़ी इसलिए मांगते हैं क्योंकि परिस्थिति की मांग होती है कि हम माफ़ी मांग लें। तो जब हमने गलती की और माफ़ी मांगी, उसे कहते हैं बड़प्पन दिखाना। और जब हमने गलती नहीं की, फिर भी माफ़ी मांग ली, इसे कहते हैं समझदारी दिखाना। तो दोनों ही सूरतों में माफ़ी मांग लेने से सामने वाले का जो गुस्सा है, वो थोड़ा सा कम हो जाता है। तो दूसरा स्टेप, माफ़ी मांगना। तीसरे स्टेप में हम क्या करेंगे? तीसरे स्टेप में हम कहते हैं अश्योरेंस, यानी आश्वासन देना। अब आपने माफ़ी तो मांग ली, लेकिन ये आश्वासन देना कि देखिए जो गलती हुई है उसे मैं सुधारूँगा या फिर उसे हम सुधारेंगे और उसके लिए जो बन पड़ेगा वो मैं ज़रूर करूँगा। ये आश्वासन देना, ये दिलासा दिलाना सामने वाले को बेहद ज़रूरी है। अक्सर ये दिलासा दिलाने में हम असफल होते हैं। तो सिर्फ़ माफ़ी मांगने से काम नहीं चलेगा, जो गलती हुई है उसको सुधारना ज़रूरी है। तो आश्वासन देना बेहद ज़रूरी है। इससे सामने वाले को एक तसल्ली मिलती है कि भाई हो सकता है आपने जानबूझकर इसे ना किया हो, गलती से किया हो, लेकिन आप इसे ठीक कर देंगे। और फिर चौथा और आखिरी कदम जो आपको उठाना है उसे कहते हैं एक्ट, यानी एक्शन। यहाँ पर आप वो सारी चीज़ें करेंगे जिससे ये गलती को सुधारा जा सके, जिसके बारे में आपने आश्वासन दिया था सामने वाले को, है ना? तो यहाँ पर आप उन चीज़ों पर अमल करेंगे, इसे कहते हैं एक्शन लेना। तो जो कहा उसे कर दिखाइए। जब आपने उस पर अमल किया तो गलती जो है वो ठीक हो सकती है। तो इन चारों चीज़ों का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। कौन सी है ये चार चीज़ें? बड़ी सरल सी हैं और इसका आसानी से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर एक, एक्नॉलेज करना, ये स्वीकार करना कि कुछ ना कुछ गलत हुआ है। नंबर दो, अपोलोजाइज, जिसका मतलब है माफ़ी मांग लेना। जब आप इसीलिए माफ़ी मांगते हैं क्योंकि आपने गलती की थी, उसे कहते हैं बड़प्पन दिखाना। लेकिन अगर आपने माफ़ी इसलिए मांगी क्योंकि परिस्थिति की मांग थी, तो उसे कहते हैं समझदारी दिखाना। नंबर तीन, नंबर तीन है अश्योरेंस, यानी आश्वासन देना। सामने वाले को यह तसल्ली दिलाना, ये दिलासा दिलाना कि भाई सब कुछ ठीक हो जाएगा, चिंता मत कीजिएगा। और नंबर चार वो है टू एक्ट। एक्ट का मतलब है सही कदम उठाना ताकि चीज़ें जो है फिर से ठीक हो जाएँ।
इन चारों चीजों का इस्तेमाल करते हुए आप किसी भी ग्राहक को शांत कर सकते हैं, आश्वस्त कर सकते हैं। तो फिर किस बात का इंतजार है? अगली बार जब आपके सामने कोई ऐसा ग्राहक आए, फिर चाहे वो आपके कंपनी के अंदर का व्यक्ति हो या फिर बाहर का, तो फिर आपके पास जवाब है, आपको पता है क्या करना है। तो इसका इस्तेमाल कीजिए और मालूम कीजिए कि क्या आप इसका इस्तेमाल करते हुए सामने वाले को नियंत्रित कर सकते हैं कि नहीं। मुझे जरूर बताइएगा कि आपका अनुभव कैसे रहा। बहुत बहुत धन्यवाद।